आईए देखते हैं मांग के नियम की माननिताएं क्या है यानि कि ये किन माननिताओं पर आधारित है उब्भोगता की आय रूची और स्वाभाव में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन अगर ना हो तो ही ये माननियम लागू होगा क्योंकि अगर उब्भोगता की आय बढ़ जाती है ये किसी प्रकार का परिवर्तन होता है कमी हो ये व्रिद्धी हो तो उस कंडिशन में उसकी मांग जो होती है वो कम या जादा हो सकती है यानि सीधा सीधा मांग और कीमत का जो नियम है वो यहाँ पर लागू नहीं हो पाए यहाँ पर एक है सकते है कि मांग बढ़ी आए बढ़ी तो उसकी मांग भी बढ़ गई भले वो उस वस्तु की कीमत पहले से बढ़ी हुई थी तो यहाँ पर मांग का नियम लागू नहीं हुआ उसी तरह अगर किसी वस्तु में उसकी रूची है उसको बहुत पसंद है तो उस वस्तु की कीमत अगर बढ़ भी जाती है तो बढ़ी होई कीमत पर उस वस्तु को खरीदना पसंद करता है तो यहाँ पर भी कहीं न कहीं मांग का नियम लागू नहीं हो पाता है दूसरी बात यह आती है कि भोकता को जिस वस्तु को वो क्रे करने जा रहा है किसी उस वस्त वस्तु से स्थानपन वस्तु की जानकारी अगर उसको ना हो तभी वो मांग करने वहाँ पर लागू होगा अगर उसको किसी स्थानपन वस्तु की जानकारी हुई तो जिस वस्तु को वो क्रय करने जा रहा था उसको छोड़के वो दूसरी वस्तु खरीद लेगा जैसे मैंने तो यहाँ पर भी उस मांग का नियम लागू नहीं हो पाया वैसे ही भाविश्य में कीमत परिवर्तन की अगर संभावना हो जाए जैसे मैंने भी आपको बताया कि टमाटर के रेट में आपको पता चलता है कि वृद्धी होने वाली है बढ़ने वाला है तो अगर उस टमाटर कर इट बढ़ा हुआ भी है तो भी आप उसको खरीद के रखने का प्रयास करेंगे यानिकी कीमत में वृद्धी थी उसके बावजूत मैं किसी प्रकार की कुई कमी नहीं आई क्योंकि भाविश्य में उसकी कीमत और और ज्यादा बढ़ने वाली हैं तो यहां पर मांग का नियम लागू नहीं हो पाया हूं बिलकुल वैसे ही अगर कोई वस्तु प्रतिष्ठा मूलक हैं जैसे हम देखते हैं कि शादी ब्याह जैसे आयोजनों में लोग अपनी स्थिती से ज्यादा भी खर्च कई बार करते हैं महंगी से महंगी चीजों को उपयोग करते हैं ऐसा क्यों होता हैं समाज में अपने आपको स्थापित करने के लिए कई बार प्रतिष्ठा मूलक वस्तों का प्रियोग करने के ज़रूरत पड़ती हैं तो अगर कुछ वस्तों प्रतिष्ठा मूलक हैं तो उनकी कीमतों में व पढ़ते आ रहे हैं कि मांग का नियम कीमत से प्रभावित हो रहा है यानि कीमत का बढ़ना या घटना मांग को कही न कहीं प्रभावित कर रहा है वास्तों में यदि देखा जाए तो मांग का ये नियम सिमांत उप्योगिता हास नियम पर ही आधारित है इसके पहले की अध्यायों में हमने सिमान्त उप्योगिता हास नियम के बारे में काफी विस्तार से पढ़ा है सिमान्त उप्योगिता हास नियम में हमने देखा था कि जैसे जैसे उभोगता किसी वस्तु की अत्रिक्त इकायों का प्रयोग करता जाता है उससे प्राप्त होने वाली उप्योगिता घटती जाती है कहीं न कहीं मांग के नियम में भी कुछ ऐसा ही होता है जब एक निश्चित समय में बाजार में किसी वस्तु की बहुत अधिक मात्रा आ जाती है तो उसकी कीमत कम हो जाती है और कम कीमत की वजह से लोग उसे ज़्यादा खरीदने लगते है यह दूसरे शब्दों में कहा जाए तो उसकी मांग बढ़ जाती है दूसरी और अगर देखें तो जब कोई ऐसे इस्थिति आए जब उस वस्तु को बाजार में कम बेचा जाए या उस वस्तु की मात्रा बाजार में कम हो तो उस वस्तु के कीमत बढ़ी हुई रहती है और क्योंकि कीमत बढ़ी हुई रहती है इसलिए उस वस्तू के उभोगता यानि कि उसके क्रेता कम होते हैं तो दोनों तरफ से अगर मिला के हम देखें तो नियम यही निकल रहा है कि कीमत बढ़ रही है तो मांग घट रही है और वस्तु के कीमत अगर घट रही है तो उसकी मांग बढ़ रही है इसलिए हम कह सकते हैं कि सिमान तुप्योगिता हास नियम पर ही मांग का ये नियम आधारित है अब मांग के इस नियम को और अच्छे से समझने के लिए हम एक सारणी और ग्राफ का प्रयोग करेंगे जब एक पैन के कीमत बाजार में एक रुपए थी उस समय उस पैन की मांग पच्छी सिकाई थी जैसे ही उस पैन की कीमत बढ़के दो रुपए हो गई उसकी मांग घट कर बी सिकाई हो गई जब उस Pen के कीमत 3 रुपए होई तो Pen की मांग 15 इकाई हो गई कीमत 4 रुपए होने पर उसकी मांग 10 इकाई हो गई और जब उसकी कीमत बढ़कर 5 रुपए हो गई तो आप देख रहे हैं कि Pen की मांग सिर्फ 5 इकाई के रह गई इस पश्ट दिख रहा है कि जैसे जैसे पैन का रेट पैन की कीमत बढ़ती गई वैसे वैसे बजार में उसकी मांग घटकर कम होती चली गई अब क्योंकि सिमान्त उप्योगिता हास्नियम पराधारित है तो हमने पहले के अध्यायों में देखा है कि एक भोकता किसी वस्तू की उतनी ही कीमत देने के लिए तयार होता है जितनी कि उसको उस वस्तू से सिमान्त उप्योगिता प्राप्त होती है यानि कि यहां पर भी बाजार में एक क्रेता किसी वस्तु के लिए सिर्फ उतना ही मूले देता है जितना वो उसके लिए उपयोगी होती है अगर वो वस्तू उसके लिए बहुत उपयोगी है, बहुत आविश्यक नहीं होती, तो वो उसके लिए बहुत कम मुले देने के लिए तयार होता है यह फिर नहीं खरीटता, नहीं खरीटने का मतलब है कि उस वस्तू के मांग कम हो जाती है अब अगर हम इस सारनी को ग्राफ के द्वारा देखें तो कुछ इस तरह से इस्तिती हमको प्राप्त होगी यहां पर हमने सारनी के आधार पर इस ग्राफ का निर्मान किया है जिसमें O X पर हमने वस्तू कियाने की पैन की मात्रा ली है और O Y पर हमने PEN की कीमत ली है सारनी के आधार पर हम इस ग्राफ में इस पस्ट देख रहे हैं कि जब PEN की कीमत एक रुपए थी तो उसकी मांग 25 ही काई थी फिर PEN की कीमत जब 2 रुपए हुई तो उसकी मांग आप आप देख रहे हैं 20 ही काई हो गई पैन की कीमत जब 3 रुपय थी तो उसकी मांग 15 इकाई हो गई जब पैन की कीमत 4 रुपय हुई तो मांग घटकर 10 इकाई हो गई और 5 रुपय होने पर उसकी मांग घटकर 5 इकाई की रह गई यहाँ पर हमको जो बिंदु प्राप्त होता है A, B, C, D और E इस बिंदु के आधार पर जब हम D, D वक्र का निर्माण करते हैं तो यह जो D, D वक्र है यह मांग वक्र कहलाता है और आप देख रहे हैं कि किस तरह से बाएं से दाएं नीचे की और जुकता हुआ दिखाई दे रहा है जो के इस पस्ट कर रहा है कि किसी वस्तू की कीमत और उसकी मांग में रिणात्मक यानि कि विप्रीत संबंध होता है सरल शब्दों में कीमत बढ़ने पर मांग हड़ जाती है और कीमत कम होने पर मांग बढ़ जाती है यही मांग का नियम है मांग का नियम क्या है ये हमने अब तक जाना है लेकिन मांग का ये नियम क्यों लागू होता है क्या कारण है मांग के नियम लागू होने के या फिर हम ये कह सकते हैं कि मांग वक्र क्यों हमेशा बाएं से दाएं नीचे के और जुकता है यह यह भी प्रश्ण उच्छता है कि क्यूं मांग और कीमत में विपरीट संबंध होते हैं इन सब उत्तर हम कुछ बिंदों के आधार पर दे सकते हैं पहला कारण इसका यह है कि यहां पर मांग के नियम में क्योंकि सिमांत उपयोगिता हास नियम पर यह आधारित है एक समय में मान लेजिए चिंटू को जलेवी बहुत पसंद है 50 रुपय लेकर वो बाजार जाता है पहले वो 10 रुपय की जलेवी खरीदता है खाता है जाहिर से बात है कि पहले उसको बहुत तिव रिक्षा है उसके अंदर खाने की जब वो 10 रुपे की जलेबी खाता है तो उसको संतुष्टी प्राप्त होती है और वो 10 रुपे देता है फिर थोड़ी से इक्षा और है उसके अंदर जलेबी खाने की तो वो 10 रुपे और देता है फिर 10 रुपे की जलेबी और खा लेता है तो उसके ज उसके बाद वो संतुष्ट हो गया पूरी तरीके से, अब वो जले भी नहीं खाना चाहता है, कहने का मतलब है, पहले उसने 10 रुपे दिया, फिर दस रुपे दिया, फिर वो सिर्फ 5 रुपे देता है, अब वो कुछ भी पैसा नहीं देना चाहता, यानि अब वो अपनी इस के लिए, कोई भी पैसे खर्च करना नहीं चाहता है, सीधा सिधा सीमान तुपयोगिता हास्नियम भी यहीं बताता है, कि जब वस्तू से सिमान तुपयोगिता प्राप्त हो जाये, तो उसके बाद वोगता, एक भी पैसा देने के लिए तयार नहीं होता है, बिल्कुल मिलाकर हम यह कह सकते हैं कि उस समय उस्वस्तु के मांग उस बजार में कम हो जाती है या खत्म हो जाती है वैसे ही आय का प्रभाव भी एक बहुत महत्वूर्ट तत्व है जो मांग के नियम के लागु होने का कारण बनता है हमने आय और कीमत दोनों के संबंधों को बहुत प्रभाना एक छोटे से उधारन से हम आय के प्रभाव को मांग में अच्छे से समझ लेंगे मान लेजे सरीता को सरीता को आलू लेना है उसे मालूम है कि बाजार में आलू 20 रुपए किलो है वो 40 रुपए लेकर बाजार जाती है दो किलो आलू लेने लेकिन बाजार में आलू की कीमत हो गई है 15 रुपए अब उसने 30 रुपए में 2 किलो आलू ले लिए लेकिन अभी भी उसके पास 10 रुपए बच गए तो ये 40 और 30 के बीच का जो डिफरेंस आया कहीं न कहीं ये उसकी वास्तविक आय कहलाएगी अब वो क्या करेगी उस 10 रुपए से वो कुछ ग्राम आलू और खरीद लेगी यानि कहीं न कहीं उसकी वास्तविक आय यानि कि आय में जो अंतर आया आय जो बढ़ी वो उस बढ़ी हुई आय से आलू की मांग को और जादा कर सकती है कहने का मतलब है कि आय में अगर विद्धी हो रही है तो उस वस्तू की मांग में भी विद्धी होगी जो की क्रेता खरीदना चाहा रहा है वैसे ही इसका जो तीसरा महत्पूर्ण कारक है वो है प्रतिस्थापन प्रभाव स्थानापन वस्तू के बारे में हमने पहले भी जाना है इस अध्याय में भी हमने देखा है कि जब हम किसी वस्तू का उप्योग करते हैं तो उसके कई स्थानापन वस्तू हमारे सामने होती है हम उसकी कीमत के आधार पर या अपनी आवशक्ता के आधार पर उन वस्तों का चायन करना चाहते हैं जैसे हमने देखा था कि हमको चाय या कॉफी पीने की इक्षा है कॉफी की कीमत अगर जादा है तो वहां पर चाय की मांग बढ़ जाएगी यानि ये ऐसे वस्तुएं हैं कि एक वस्तु के मांग, एक वस्तु की कीमत में कमी अवरिद्धी होने पर दूसरी वस्तु की मांग में कमी अवरिद्धी होती है ऐसे ही कीमत प्रभाव एक ऐसा तत्व है जो कही न कही मांग के नियम के लागू होने का कारण बनता है बार-बार हम इस चीज को जान रहे हैं कि कीमत कैसे एफेक्ट करती है किसी वस्तू की डिमांड को लेकिन कहीं न कहीं इसका सीधा संबन्ध होता है उब्भोकताओं की संख्या से जाहिर सी बात है कि कीमत अगर घटेगी तो मांग बढ़ेगी यानि कि उब्भोकताओं की संख्या बढ़ेगी अगर हम इसको दूसरी प्रकार से देखे तो हम ये भी कह सकते हैं कि अगर किसी समय में बाजार में उभोकताओं की संख्या बढ़ती है तो उस वस्तु की मांग बढ़ेगी और किसी समय में अगर बाजार में उभोकताओं की संख्या घड़ जाती है तो उस वस्तू की मांग भी घड़ जाएगी एक अन्य तत्व है वैकल्पिक प्रयोग बहुत से चीजे असी होती है जिनको हम वैकल्पिक रूप से प्रयोग कर सकते हैं एक उदारण के तोर पर लकड़ी हम अपने दैनिक जीवन में भी देखते हैं कि लकड़ी के बहुत से प्रयोग होते हैं जलाने के लिए भी लकड़ी का प्रयोग किया जाता है फनीचर बनाने के लिए क्या जाता है घर में साज सज्जा के लिए दरवाजे बनाने के लिए बहुत सारी चीज़ों में हम उसका प्रयोग करते हैं तो ऐसी वस्तुएं जैसे लकडी हुई, बिजली हुई, कोईला हुआ ये ऐसी वस्तुएं हैं जिनका वेकलपिक प्रयोग होता है तो जो वस्तोय वैकल्पिक प्रयोग की होती है उनकी मांग हमेशा बढ़ी हुई रहती है तो ये कुछ ऐसे तत्व हैं जो कहीं न कहीं मांग के नियम के लागू होनी के कारण बन जाते हैं अर्थशास्त्र में जितने भी नियमों का प्रतिपादन किया जाता है कहीं न कहीं उसमें कुछ न कुछ विरोधा भास जरूर होता है कहीं न कहीं उसके कुछ अपवाद भी जरूर हमारे सामने आते हैं तो आईए देखते हैं मांग के नियम के कौन-कौन से अपवाद है मांग के नियम के अपवादों पर एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि ये जो नियम है गिफिन वस्तुएं जिने हम निक्रिष्ट वस्तुएं या नॉन ब्रांड़ेट प्रोड़क्ट कहते हैं इन पर ये लागू नहीं होता है जैसे जैसे किसी वेक्ति की आय बढ़ती जाती है वो नॉन ब्रांड़ेट वस्तुओं को अगर कम कीमत में भी मिल रही है तो भी उनकी मांग कम ही रहती है और ब्रांड़ेट वस्तुओं अगर अधिक कीमत पर मिल रही है तो भी उनकी मांग बढ़ जाती है तो कहीं न कहीं ये नियम गिफिन वस्तुओं यानि नॉन ब्रांड़ेट वस्तुओं पर लागू नहीं हो पाता है दिखावे के चलते यह समाज में अपनी बहुत अच्छी प्रतिष्ठा बनाए रखने के लिए लोग महंगी से महंगी चीजों को को खरीदना चाहते हैंdays सोन महिंगी वस्तों की महांघ रहती है मेंगी वस्तों तो भी उनकी मांग में बहुत जादा परिवर्तर नहीं आता है तो कहीं न कहीं इन प्रतिष्ठा मुलक वस्तों पर समाज में एक संमाजनक कि स्थान प्रदान करती है यह चिनके बारें में हमारी अपनी धाड़ना है कि trud समाज में हमारे प्रतिषठा कूर बनाय रखेंगी वह वस्तव अगर अगर मैंगी मिल रही है तो भी उभोकता उनको खरीदना चाहता है तो इन वस्तुव पर मांग का नियम लागू नहीं हो पाता है वैसे ही अनिवारे ताएं यानि कि कुछ वस्तुवें ऐसे होती है जिने हम अर्थ शास्त्र की भाषा में अनिवारे वस्तुवें कहते हैं जैसे रोटी कपड़ा और माकान यह ऐसे वस वस्तुव के मूल में कमिया व्रिद्धी होने पर भी इनकी मांग में बहुत ज्यादा कमिया व्रिद्धी नहीं होती है ठीक इसी तरह कुछ विशेस अवसरों पर जैसे शादी ब्याह या अन्य किसी खुशी के मौके पर लोग इस बात के या फिर अपनी ऐसे धाना को बद खरीदना चाहते हैं जिसकी कीमत ज्यादा है कुल मिलाकर उनकी मांसिक्ता यह रहती है कि जिसमें उनकी रूची है जैसा उनका सभाव है जिसमें उनकी रूची है जो चीज उनको ज्यादा पसंद है उस चीज को वो खरीदना चाहते हैं भले ही वो चीज महंगी क्यों ना ह ठेक इसी तरह और द्योगिक तेजी या मंदी की दशा भी मांग के नियम को बहुत ज़्यादा प्रभावित नहीं करती और द्योगिक तेजी की समय में क्या होता है कि राष्ट्री आय बढ़ी होती है और राष्ट्री आय बढ़ी रहती है तो प्रतिवेक्ति आय भी बढ़ी लाई है तो वह मेहगी वस्तु को भी खरीदना चाहता है तो ऐसे कंडिशन में मांग कर्ंटियम यहां लागू नहीं हो पाता है अब तक हमने देखा कि वस्तु की कीमत का किसी वस्तु की मांग पर क्या प्रभाव पढ़ता है क्या प्रभाव पढ़ता है ये हमने जाना लेकिन कितना ये अभी तक हम नहीं जान पाए हैं हमने देखा कि वस्तु की कीमत अगर बढ़ती है तो उसकी मांग कम होती है लेकिन कितनी कम होती है दूसरे बात वस्तु की कीमत अगर कम होती है तो मांग बढ़ती है लेकिन कितनी बढ़ती है यानि मांग बढ़ती है ये तो हमने जाना है लेकिन कितनी मात्रा में बढ़ती है ये अभी भी एक प्रश्न है इसे हम आगे के अध्याय में और अच्छे से जानेंगे लेकिन फिलहाल हम मांग में होने वाले विस्तार या संकुचन और मांग में होने वाले वृद्धी या कमी के अधार पर इसको जानने का प्रयास करते हैं तो क्या है मांग का विस्तार या संकुचन क्या होता है कि किसी वस्तु की कीमत और कीमत के अत्रिक्त भी कुछ ऐसे फैक्टर होते हैं जो मांग को प्रभावित करते हैं सीधी से बात है कि अगर किसी वस्तु की कीमत उसके मांग को प्रभावित करती है यानि कि एक निश्यत समय में बाजार में किसी वस्तु के कीमत के कम होने के कारण अगर उसकी मांग बढ़ी है कारण क्या था कीमत कम होने के कारण उस वस्तू की मांग बढ़ी है तो वो मांग का विस्तार कहलाएगा दूसरी बात अगर किसी वस्तू की कीमत बढ़ने के कारण उस वस्तू की मांग कम हुई है तो ये स्थिती मांग का संकुचन कहलाएगी यानि कि शब्दों का हेर फेर कि दूसरी बात कीमत के अत्रिक्त बहुत से फेक्टर हैं जो मांग को प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित कर देते हैं कौन-कौन से फेक्टर है उनके बारे में हम पढ़ चुके हैं आएक बफिर देखते हैं उभोगता की रूची उसकी आदत स्वभाव यह फैशन मौसम यह जलवाईयू उभोगता की आय में परिवर्तन या कीमत में परिवर्तन यानि कि भविश्य में उस्वस्तु के कीमत के बढ़ जाने की संभावना यह कुछ ऐसे तत्व हैं जो मांग को प्रभावित करते हैं कहने का मतलब यह है कि कीमत को छोड़कर बाकि यह सारे तत्व अगर इन सभी तत्तों के कारण किसी वस्तु की मांग बढ़ी है तो हम कहेंगे कि मांग में वृद्धी हुई है ना की विस्तार या अगर इन तत्तों के कारण किसी वस्तु की मांग कम हुई है तो हम कहेंगे कि मांग में कमी हुई है ना की संकुचन तो विस्तार संकुचन और व्रिद्धिय कमी में अंतर जो है वो सिर्फ दो शब्दों के कारण है कीमत और दूसरा ये पाच तत्व जो कीमत के अत्रिक मांग को प्रभावित करते हैं अब अगर हम इनमें अंतर की बात करें मांग में विस्तार या संकुचन और मांग में वृद्धी या कमी अगर हम इनमें अंतर की बात करें तो यहां दो ही चीज हमको दिखाई देती हैं कि पहला मांग में विस्तार या संकुचन हम कीमत के आधार पर निकालते हैं और मांग म में व्रिद्धी या कमी हम अन्य वुन तक्तों के आधार पर निकालते हैं जो मांग को प्रभावित करते हैं जिनके बारे में हमने अभी जाना दूसरा एक महत्वपूर्ण अंतर यहां पर यह भी देखने को मिलता है कि मांग वक्र में विस्तार और संकुचन को जो वक्र इं यह जो रेखा है मांग वक्र की उसका चलन ऊपर से नीचे की ओर जाता है यह प्रियोग हम कप करते हैं जब मांग में विस्तार या संकुचन हो दूसरा अगर मांग में कमी अवरिद्धी हो तो वहां पर इसी वक्र को हम चलन ना कहकर रेखा का खिसकाव कहते हैं दूसरी बात अगर हम मांग में संकुचन और मांग में कमी दोनों में अंतर की बात करें तो वहां भी बिल्कुल यही उसका उत्तर होगा कि संकुचन शब्द का प्रियोग हम तब करेंगे जब कीमत का प्रभाव मांग पर पढ़ा हो और कमी शब्द का प्रियोग हम तब कर तभाव इसकी मांग पर पड़ा हूं अंतर की अगर बात हम चलन या खिशकाओ के लिए करें तो दोनों में यहीं अंतर है ऌतिए कि चलन शब्द का प्रयोग तब किया जाता जब वस्तु की मांग कीमत से प्रभावित होती है और खिसकाव शब्द का प्रयोगम तब करते हैं जब वस्तु की मांग कीमत के अत्रिक्त अन्नी किसी तत्व से प्रभावित होती है